तो और गेमर भाई लोग क्या हाल चाल, आज अपने पास है vivo V30 और इस फोन के अंदर गेमिंग कैसे होने वाली है वो सारा एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। एक घंटे गेमिंग करेंगे और इसमें half an hour screen recording off करके करेंगे और half an hour screen recording on करके गेमिंग करेंगे। तो battery ड्रॉप वगैरह कैसा एक्सपीरियंस होगा सब कुछ शेयर करूंगा। वैसे इस फोन के अंदर जो प्रोसेसर इस बार vivo V30 के अंदर यूज हुआ है वो है स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री प्रोसेसर है। एंटूटू बेंचमार्क पर भी आठ लाख के आसपास के स्कोर निकाल देता है जो कि काफी ज्यादा अच्छे निकल कर आते हैं। लेकिन ओवरऑल इस फोन की गेमिंग को लेके परफॉर्मेंस कैसी है वो आपको मैं FPS Meter के साथ में दिखाऊंगा। सो, वैसे ये फोन है ना जो ग्राफिक्स सेटिंग्स अनलॉक करता है ना वो स्मूथ पर 60 है और मेरे हिसाब से 60 पर ही ये ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। 90 में मैं उतना ज्यादा रिकमेंड करूंगा भी नहीं अगर आगे जाके सेटिंग अनलॉक हो भी जाती है तो। अभी के लिए फोन में battery है 64%, तो जिसमें है ना आप लोग ना TDM का भी अगर मैं गेम प्ले दिखा रहा हूँ ना आपको, तो देखो एक चीज है, आप पूरा जजमेंट करना कि कहां पर FPS कितने ऊपर नीचे ज्यादा जो भी हुए, Erangel TDM वगैरह सब कुछ को लेकर। बट यहाँ पर मैंने आपको एक एक्सपीरियंस बता दूं ना, ये फोन है ना कैजुअल गेमिंग के हिसाब से अच्छा फोन है। आप 60 पे आराम से अपनी गेमिंग कर सकते हो। वैसे ये फोन ज्यादा टारगेट हो रहा है अपना फोटोग्राफी और ओवरऑल सब कुछ मतलब स्टाइलिश वगैरह सब कुछ चीजों को लेकर। गेमिंग में कैजुअल के इवन थोड़ी सी बेटर परफॉर्मेंस आपको आराम से मिल जा रही है। अभी Erangel का आप लोग गेम प्ले देखो कहां पर कितने फ्लक्चुएशन हो वो आप पूरे दिख जाएंगे। बट इतना है कि ये फोन है ना 57, 60, 55 इस तरीके के ना FPS में ऊपर नीचे होता रहता है। अच्छा खासा पतला फॉर्म फैक्टर है, उस हिसाब से गेमिंग का जो एक्सपीरियंस है वो अभी के लिए तो अच्छा देखने मिल रहा है 60 के हिसाब से। बाकी आप लोगों ने FPS देखना, आपको और ज्यादा जजमेंट अच्छे से मिल जाएगा। और हाँ, इस वीडियो पे अगले एक घंटे में जो भी कमेंट्स आएंगे उनको मस्त मैं हार्ट दूंगा और साथ में कमेंट में रिप्लाई भी करूंगा, तो फटाफट अपने कमेंट भी ड्रॉप कर देना। और इस फोन के साथ और कुछ वीडियो देखना चाहते हो तो वो भी बता देना, वो भी मिल जाएगी वीडियो आप लोगों को। इस फोन के साथ अगर ऐसा आपको पूरा डिटेल रिव्यू देखना होगा ना तो techy pathshala पर मिल जाएगा यार, आराम से जाके चेक कर लेना, ठीक है। सब कुछ डिटेल वगैरह सब कुछ कैसा निकल कर आता है वहां चेक कर लेना।
क्या मारा है भाई लोग लड़के क्रेजी थे।
अभी देखो 30 मिनट का ना हम लोग ने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑफ करके खेला। अभी मैंने 30 मिनट की जो बाद में स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके खेलूंगा, जो इंटरनल रिकॉर्डिंग मिलता है ना वो हम लोग ने ऑन किया, और जो सेटिंग्स वगैरह है वो भी आप देख सकते हो। अभी अगला हाफ एन आवर इस तरीके से हम लोग गेमिंग करेंगे। आप लोग डिमांड करते हो, दैट्स वाई मैंने सोचा कि इस बार कुछ करके देखते हैं, शायद बहुत लोगों की हेल्प हो जाए स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में जो पूरा गेम प्ले होता है। तो ये फोन है ना, जैसे कि पहले परफॉर्म किया ना, तो मैंने जैसे कहा कि 57, 60, 55 इसके अंदर आपको कैजुअल वाली गेमिंग अच्छी तरीके से करवा देता है अगर आप TDM, Erangel वगैरह इस तरीके से खेलते हो तो। बाकी कोर गेमिंग के हिसाब से नहीं कह रहा हूं मैं।
तो देखो अभी हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके भी हो चुका है और ओवरऑल अभी एक्सपीरियंस जैसे मैंने आपको स्टार्ट में ही बता दिया, ये फोन कैजुअल गेमिंग कराने के लिए अच्छा है। और हाँ, 30 minute screen recording on, 30 minute screen recording off करके तो जो battery ड्रॉप इसने 17% करी है ना भाई, वो सच में कहूंगा बहुत कम है। तो एक बात है कि यहाँ पर जो एक्सपीरियंस था कैजुअल गेमिंग के हिसाब से आपको अच्छा फोन मिल जाता है, बाकी बेटर गेमिंग के लिए आपको दूसरे फोन मार्केट में अवेलेबल है। और वैसे भी आपको पता है सारे फोन गेमिंग के हिसाब से नहीं बनते, बट इसमें आप कैजुअल वाली गेमिंग कर सकते हो। तो भाई ये थे सारे थॉट, सारे ओपिनियन, सारे FPS Meter आप लोगों ने देखे। अब आप बताओ ये फोन आपके हिसाब से कैसा है और आप इसे कहाँ कहाँ किस तरीके से देखते हो, ठीक है। बाकी जैसे मैंने कहा स्टार्ट में, स्टार्ट में एक घंटे में जो भी कमेंट्स आएंगे उनको मस्त मैं हार्ट दूंगा, रिप्लाई दूंगा, तो फटाफट कमेंट कर लेना। बाकी कुछ और रिक्वायरमेंट होगी, कोई और नेक्स्ट फोन की गेमिंग रिक्वायरमेंट होगी तो वो भी आप कमेंट कर सकते हो। और मुझे कैसे गेमिंग वीडियो और बनानी चाहिए ताकि आप लोगों को और बेटर डेटा मिल सके, तो उसके लिए भी कमेंट कर सकते हो, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए टेक केयर, बाय।